microsoft word में आज हम जानेंगे MS Word से संबंधित एडवांस कीबोर्ड शॉर्टकट के बारे में। ये है पार्ट थ्री। इससे पहले मैंने आपको बताया था और भी एडवांस कीबोर्ड शॉर्टकट के बारे में और उससे भी पहले बेसिक कीबोर्ड शॉर्टकट के बारे में। तो यहाँ जो है एडवांस कीबोर्ड शॉर्टकट के बारे में बताऊंगा और यहाँ पे बीस एडवांस कीबोर्ड शॉर्टकट होंगे। आप देख रहे हैं subjectgo, मैं हूँ राजकुमार सिंह। तो आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं शॉर्टकट की जो है मैंने यहाँ पे लिख रखा है। आप चाहे तो इस वीडियो को रोक के इन शॉर्टकट की को नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहले है यहाँ पे shift plus home key, select text line from end to start, यानी कि एंड से लेके स्टार्ट तक के जितने भी लाइनिंग है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे ये मैं यहाँ पे एग्जांपल देके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ लाइनिंग पहले लिख लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा इक्वल टू लॉरम। ये लॉरम फंक्शन से क्या होता है, कुछ लाइनिंग आपके डॉक्यूमेंट में आ जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं लाइनिंग आ गया है। मैं इसका जो स्पेस है वो यहाँ पे कम कर लेता हूँ। अब यहाँ पे सबसे पहले शॉर्टकट की आता है शिफ्ट के साथ होम की दबाना है आपको। तो इससे क्या होगा, लास्ट से यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक इस तरह से पूरा लाइनिंग जो है सेलेक्ट हो जाएगा। तो चेक करके देख लेते हैं। शिफ्ट के साथ दबाएंगे होम की, तो देखिए यहाँ से लेके लास्ट से लेके यहाँ तक लाइनिंग जो है ये सेलेक्ट हो गया। पैराग्राफ सेलेक्ट नहीं करता है, ये लाइन सेलेक्ट करता है, तो इसलिए एक लाइन जो है यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक सेलेक्ट हो गया। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि ये मैं लाइन सेलेक्ट करना चाहता हूँ ये वाली, तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे और दबाएंगे आप शिफ्ट के साथ होम की, तो देखिए यहाँ पे ये सेलेक्ट हो गया। आपके कीबोर्ड में होम की रहता है, अल्फ़ाबेट और नंबर के बीच में जो स्पेस एरिया रहता है वहाँ पे जो होम की लिखा रहता है, तो वो वाला होम की आपको दबाना है शिफ्ट के साथ। उसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की यहाँ पे आता है शिफ्ट के साथ एंड की। शिफ्ट के साथ एंड की दबाएंगे तो स्टार्ट से लेके एंड तक के लाइन जो है सेलेक्ट होगा। यानी कि अभी तो हमने यहाँ से लेके इस तरह से यहाँ तक सेलेक्ट किया, अब शुरू से लेके लास्ट लाइन तक यहाँ तक सेलेक्ट करना है, तो उसके लिए दबाएंगे शिफ्ट के साथ एंड की। तो चेक कर लेते हैं, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और उसके बाद यहाँ पे मैं प्रेस करूंगा शिफ्ट के साथ एंड की, तो देखिए ये पूरा लाइन शुरू से लेके एंड तक यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। ये सिर्फ लाइन ही सेलेक्ट करेगा, पूरा पैराग्राफ सेलेक्ट नहीं करेगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आता है विंडो की के साथ एम। इससे क्या होगा, मिनिमाइज विंडो, यानी कि ये जो विंडो आपने ओपन कर रखा है, किसी भी फाइल को ओपन कर रखा है, उसे मिनिमाइज करना है, डाउन करना है, तो उसके लिए आप जो है विंडो की के साथ एम दबा सकते हैं। अब ये विंडो की कौन सा होता है तो मैं आपको दिखा दूं। देखिए जैसे यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट बटन पे ये विंडो का जो साइन बन रहा है, इसी तरह से आपके कीबोर्ड में बटन होते हैं, दो दो बटन होते हैं जहाँ पे ये साइन बना रहता है। तो आप जो है उस बटन के साथ आपको दबाना है यहाँ पे एम, तो वो बटन दबा लीजिए और उसके बाद यहाँ पे दबाएंगे एम, तो देखिए ये जो यहाँ पे डाउन हो गया। उसके बाद फिर से माउस लेके जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, तब जाके ये जो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, यानी कि अप हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है यहाँ पे ऑल्ट के साथ tab button to switch between one program to another program, यानी कि एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम के अंदर जल्दी से जाना है आपको तो उसके लिए ऑल्ट के साथ टैब बटन आपको प्रेस करना होगा। जैसे मान लेते हैं कि मैं यहाँ पे MS Word में काम कर रहा हूँ और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक्सेल भी ओपन कर रखा है। अब मुझे जो है यहाँ पे MS Word से तुरंत जाना है एक्सेल के अंदर, तो यहाँ पे आप माउस से क्लिक करेंगे तब एक्सेल में जाएंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे स्विच करना चाहते हैं कीबोर्ड शॉर्टकट से तो उसके लिए आप यहाँ पे प्रेस करेंगे ऑल्ट के साथ टैब बटन। तो मैं यहाँ पे दबाऊंगा ऑल्ट के साथ टैब, देखिए यहाँ पे मैं एक्सेल में आ गया। उसके बाद यहाँ पे ऑल्ट के साथ टैब दबाएंगे तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको बहुत सारे प्रोग्राम दिखाता है, तो किसी पे भी माउस से क्लिक करके जा सकते हैं। इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड में ऑल्ट बटन छोड़ना नहीं है, उसे दबा के रखना है, तभी जाके ये पूरा यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिखाएगा। ये आप चाहे तो यहाँ पे टैब दबा के भी किसी दूसरे प्रोग्राम में जा सकते हैं। जैसे अभी मैं इसमें हूँ, देख सकते हैं ये लाइनिंग पूरा हो रखा है यहाँ पे अंडरलाइन। मैं टैब दबाऊंगा तो देखिए अब इसमें मैं आ गया, यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से। उसके बाद फिर टैब दबाएंगे तो यहाँ पे मैं इसके अंदर आ गया। तो इस तरह से आप जो है किसी में भी जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर लूँगा इस वाले में, MS Word यहाँ पे ओपन हो गया। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे double click to select any word. M S Word के अंदर आप डबल क्लिक करके किसी भी वर्ड को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने वर्ड बोला है, लाइन या पैराग्राफ नहीं बोला है, ये आपको ध्यान रखना है। वर्ड का मतलब होता है जो कि एक छोटा सा सेंटेंस होता है, जैसे कि ये है पूरा एक मतलब बन रहा है इसका, सेलेक्ट यानी कि चुनना, उसके बाद वर्ड, उसके बाद एनी, तो ये जो है एक वर्ड कहलाता है। तो इसे जो है सेलेक्ट करने के लिए आप जो है डबल क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूंगा तो देख सकते हैं ये जो है इस तरह से सेलेक्ट हो गया, देख सकते हैं यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। उसके बाद आपने कहा कि मुझे ये प्रोग्राम जो वर्ड लिखा है इसे सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे डबल क्लिक करना है तो ये सेलेक्ट हो गया। आराम से डबल क्लिक करना है, सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट आता है triple click to select any paragraph और लाइन। किसी भी लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करने के लिए आपको ट्रिपल क्लिक करना होता है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा ट्रिपल, देखिए ट्रिपल क्लिक करते हैं यहाँ पे ये पूरा लाइन सेलेक्ट हो रहा है। पैराग्राफ सेलेक्ट होता है या नहीं होता है इसके लिए भी यहाँ पे चेक कर लेते हैं। देखिए ये पैराग्राफ है और यहाँ पे तीन बार मैं क्लिक करूंगा बीच में कहीं पे भी माउस क्लिक करके, तो देखिए तीन बार क्लिक करते हैं ये पूरा पैराग्राफ यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट हो गया। ये नीचे का पैराग्राफ अलग है इसलिए ये यहाँ पे सेलेक्ट नहीं हुआ। फिर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिए ये पूरा इस तरह से सेलेक्ट हो गया। तो किसी भी लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करने के लिए आपको ट्रिपल क्लिक करना है, यानी कि तीन बार क्लिक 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 करना है। उसके बाद यहाँ पे आता है कंट्रोल के साथ डी। इससे क्या होगा ये मैंने आपको पहले भी बताया था, ओपन फॉन्ट डायलॉग बॉक्स। इससे फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होता है और अगर आपने किसी इमेज पे क्लिक कर रखा है या कोई शेप सेलेक्ट कर रखा है तो उसका जो है डुप्लीकेट यहाँ पे तैयार हो जाएगा। तो करके देखते हैं। सबसे पहले दबाएंगे कंट्रोल के साथ डी, तो यहाँ पे फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा।
फ़ॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। इस फ़ॉन्ट डायलॉग बॉक्स से करते क्या है, जो ये देख रहे हैं आप टेक्स्ट पे फॉर्मेटिंग करना, बोल्ड इटैलिक करना, वो सभी काम जो है आप यहाँ से भी कर सकते हैं। इसमें भी ऑप्शन दिए गए हैं। ये मैंने आपको पहले भी बताया था MS Word सीखते समय। इसे क्लोज करते हैं। उसके बाद है यहाँ पे और डुप्लीकेट इमेज और शेप। अब डुप्लीकेट कैसे बनाते हैं किसी भी इमेज या शेप का, तो उसके लिए यहाँ पे आपको एक छोटा सा फोटो या इमेज कुछ लेना होगा। तो मैं यहाँ पे एक फ़ोटो ले लेता हूँ। क्लिप आर्ट से मैं यहाँ पे कोई पिक्चर लगा लेता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पिक्चर ले लिया। इसे मैं यहाँ पे कर देता हूँ इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। तो ये छोटा सा फ़ोटो मैं यहाँ पे आपको करके दिखाऊंगा। ये फ़ोटो है, देख लीजिए यहाँ पे, क्लोज कर देते हैं इसे। अब ये फ़ोटो है, इस पर क्लिक करने के बाद जब आप अपने कीबोर्ड से दबाएंगे कंट्रोल के साथ डी, तो इसका डुप्लीकेट बन जाएगा। देखिए यहाँ पे डुप्लीकेट बन के आ गया। और दबाएंगे आप तो फिर से बन जाएगा। देखिए, यानी कि फ़ोटो पे क्लिक करके रखना है और उसके बाद दबाना है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे जो है डुप्लीकेट बन के आ गया। इसी तरह से शेप का भी बना सकते हैं। जैसे यहाँ से आपने कोई शेप ले लिया, ये मैंने एक शेप लिया है और ये अभी सेलेक्ट है, और उसके बाद मैं दबाऊंगा यहाँ पे कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ डी, तो देख सकते हैं ये डुप्लीकेट बन के इसका आ गया। यानी कि इसकी एक और कॉपी यहाँ पे तैयार होती चली जाएगी जितना आप इसे दबाएंगे। तो अभी मैं इन सभी चीज़ को हटा देता हूँ यहाँ से। उसके बाद नेक्स्ट कीबोर्ड शॉर्टकट है यहाँ पे कंट्रोल के साथ टी, इंक्रीज हैंगिंग इंडेंटेशन, यानी कि हैंगिंग इंडेंटेशन जो होता है उसे यहाँ पे आप बढ़ा सकते हैं। अब ये इंडेंटेशन होता क्या है, इसके लिए आपको चाहिए एक पैराग्राफ, तभी यहाँ पे आप सीखेंगे इसे, तभी आप इसके बारे में यहाँ पे सीख पाएंगे। तो मैं यहाँ पे एक छोटा सा पैराग्राफ ले आता हूँ लॉरम फंक्शन का यूज़ करके, और मैं इसका जो लाइनिंग स्पेस है वो थोड़ा सा कम कर देता हूँ, तो और इसका फॉन्ट भी थोड़ा सा साइज कम कर देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक पैराग्राफ है और इसे सेलेक्ट करने के बाद जब आप यहाँ पे दबाएंगे सेलेक्ट करके कंट्रोल टी, तो ये क्या करेगा, जो पहला लाइन होता है पैराग्राफ का उस लाइन को जमा देगा, स्थिर कर देगा और बाकी के लाइन को पीछे की तरफ खिसका देगा। जितना बार आप दबाएंगे यहाँ पे control T, control T, control T, जितना दबाएंगे उतना ये लाइन को पीछे खिसकाता चला जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट कीबोर्ड शॉर्टकट है कंट्रोल शिफ्ट टी। इससे क्या होगा, डिक्रीज हैंगिंग इंडेंटेशन, यानी कि जो हैंगिंग इंडेंटेशन आपने लगाया है उसे अगर कम करना है तो उसके लिए आपको दबाना है कंट्रोल शिफ्ट के साथ टी। तो यहाँ पे प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट के साथ टी, तो देखिए ये और कम हो गया। उसके बाद फिर से दबा देंगे और कम हो गया, फिर से दबा देंगे तो और कम, फिर से दबा देंगे तो पूरा ये ख़त्म हो गया। उसके बाद बात करते हैं कि अगर इसे एक बार में ही पूरा ख़त्म करना हो तो कैसे करेंगे। तो इसके लिए भी मैंने यहाँ पे शॉर्टकट की आपको बताए हैं, वो चेक कर लेते हैं। पहले दबाएंगे कंट्रोल के साथ टी, देखिए ये हैंगिंग इंडेंटेशन लगा हुआ है। एक बार में अगर पूरा हैंगिंग इंडेंटेशन हटाना है, ख़त्म करना है, तो उसके लिए दबाएंगे कंट्रोल के साथ Q, clear remove paragraph indentation. देख सकते हैं यहाँ पे कंट्रोल के साथ क्यू, तो इसे पूरा सेलेक्ट कर लेंगे पैराग्राफ को और दबाएंगे कंट्रोल के साथ क्यू, तो एक ही बार में पूरा इंडेंटेशन जो है वो यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट कीबोर्ड शॉर्टकट है यहाँ पे शिफ्ट के साथ एफ सेवन।
इससे क्या होगा, जब आप किसी वर्ड को सेलेक्ट करके शिफ्ट के साथ एफ सेवन करेंगे तो उससे सिमिलर जो वर्ड होंगे मीनिंग वो वहाँ पे शो करेगा। तो चेक कर लेते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है कोई वर्ड यहाँ पे ले लेते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ प्रेस, ये वर्ड है प्रेस, प्रेस मीन्स होता है दबाना। ये मैंने सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद शिफ्ट के साथ एफ सेवन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक जो है विंडो ओपन होगा, रिसर्च विंडो, और यहाँ पे देखिए प्रेस, प्रेस मीन्स क्या होता है दबाना। अब इसके और भी अलग अलग मतलब होते हैं, और भी वर्ड होते हैं इससे रिलेटेड, जैसे कि पुश करना, डिप्रेस, फेस डाउन, ठीक है, बियर, ये कंप्रेस, इस तरह से बहुत सारे वर्ड होते हैं इससे रिलेटेड, इस मीनिंग के वर्ड। तो वो सभी मीनिंगफुल वर्ड जो है वो यहाँ पे आपको शो करेगा। जो भी आपको चाहिए उस पर यहाँ पे क्लिक करके इंसर्ट कर सकते हैं या कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। अभी इसे क्लोज करेंगे। आगे है यहाँ पे नेक्स्ट होम की। होम की से क्या होगा, कर्सर के स्टार्टिंग पॉइंट में आप जा सकते हैं। तो यहाँ पे प्रेस करेंगे, सिंपल होम की दबाना है तो कर्सर के स्टार्टिंग पॉइंट में यहाँ पे आ गए शुरू में, ठीक है, जैसे कि आपने यहाँ पे क्लिक कर रखा है, ठीक है, यहाँ पे या यहाँ पे कहीं पे, और होम की दबाएंगे तो इसके शुरू में, लाइन के शुरू में आ जाएंगे होम की प्रेस करके। और लाइन के एंड में जाना है तो उसके लिए क्या दबाना है, एंड की। ये भी आपके कीबोर्ड में बटन होता है एंड की, जिस पे ई एन डी लिखा रहता है। तो एंड की दबाएंगे तो लाइन के एंड में आ गए और होम की दबाएंगे तो लाइन के शुरू में आ जाएंगे। उसके बाद आता है यहाँ पे अप एंड पेज डाउन, यानी कि ये पेज अप है, पेज डाउन है। इससे क्या होगा, पेज के ऊपर नीचे जाने के लिए आप ये बटन प्रेस कर सकते हैं। ये आपके कीबोर्ड में रहता है। पेज अप पे P G U P page up लिखा रहता है और पेज डाउन पे पी जी, पी जी और डी एन लिखा रहता है, यानी कि पेज डाउन। तो यहाँ पे पेज अप करेंगे तो देखिए पेज के ऊपर आ गया मैं, पेज डाउन करेंगे तो पेज के नीचे यहाँ पे आ गया मैं। उसके बाद यहाँ पे आगे चलते हैं। आगे यहाँ पे शॉर्टकट की आता है कंट्रोल शिफ्ट के साथ एंड की, to select all text from starting point. Starting point से पूरा टेक्स्ट सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल शिफ्ट के साथ एंड की प्रेस करना है। तो यहाँ पे शुरू में क्लिक करके रखना है और कंट्रोल शिफ्ट के साथ एंड की प्रेस करना है, तो पूरा टेक्स्ट देख सकते हैं सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जहाँ तक भी टेक्स्ट होगा वो पूरा टेक्स्ट ये सेलेक्ट कर लेगा नीचे तक जितना भी था। उसके बाद बात करते हैं कंट्रोल शिफ्ट के साथ होम की। इससे क्या होगा, ये जो है to select all text from ending point, यानी कि नीचे से लेके ऊपर की तरफ जितने भी टेक्स्ट है वो पूरा सेलेक्ट करेगा, यानी कि लास्ट से लेके शुरू तक के टेक्स्ट को। तो मैं लास्ट माउस पॉइंट यहाँ पे रख देता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ कंट्रोल शिफ्ट के साथ होम की। तो देखिए ये पूरा टेक्स्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, देख सकते हैं पूरा ये जो है सेलेक्ट हो चुका है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट आता है यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट के साथ down arrow, select paragraph one by one, यानी कि जितने भी पैराग्राफ है उसे जो है वन बाय वन करके सेलेक्ट कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और कंट्रोल शिफ्ट के साथ यहाँ पे डाउन एरो है, डाउन एरो दबाएंगे तो नीचे की तरफ सेलेक्ट करेंगे जितने भी लाइन है एक एक करके, और इसी को अगर ऊपर वाला एरो दबा देंगे तो ऊपर की तरफ जितने भी लाइन है उसे जो है इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं, और इससे जो इस तरह से भी आगे पीछे कर सकते हैं, लेफ्ट राइट। ये पूरा एरो रहता है चार बटन आपके कीबोर्ड में, जिसके मदद से आप ये जो है कर सकते हैं।
उसके बाद आगे चलते हैं, आगे यहाँ पे आता है नेक्स्ट कीबोर्ड शॉर्टकट शिफ्ट के साथ F5, go to last working position, यानी कि लास्ट में आप काम कहाँ पे कर रहे थे, कहाँ पे कर्सर रखा था, वहाँ पे जाने के लिए शिफ्ट के साथ F5 press करना है। तो मैं करूँगा शिफ्ट के साथ F5। तो देखिए मैंने यहीं पे रखा था, यहीं पे ये है। अगर कहीं और पे आपको रखना है तो वहाँ पे भी आप रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दबाना है आपको शिफ्ट के साथ F5। तो देखिए मैंने लास्ट यहाँ पे रखा था तो यहाँ पे आ गया, ठीक है। देखिए यहाँ पे भी मैंने रखा था कर्सर तो यहाँ पे भी आ गया। यानी कि शिफ्ट के साथ F5 दबाएंगे तो ये बताएगा कि कर्सर आपने इससे पहले कहाँ पे रखा था, उससे पहले भी कहाँ पे रखा था, उससे पीछे भी चला जाएगा कि कहाँ पे रखा था। उसके बाद आता है कंट्रोल के साथ बैक स्पेस। अब यहाँ पे चेक करते हैं कंट्रोल के साथ है ये भाई बैक स्पेस। उसके बाद नेक्स्ट कीबोर्ड शॉर्टकट आता है कंट्रोल के साथ back space delete entire word from back, यानी कि बैक साइड से जितने भी वर्ड है उन सभी वर्ड को एक बार में डिलीट करने के लिए कंट्रोल के साथ बैक स्पेस दबा सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंप्यूटर, ये मैंने कंप्यूटर लिखा और यहाँ पे मैंने इंग्लिश लिखा है। तो ये कंप्यूटर जो वर्ड है इसे हटाने के लिए यहाँ पे करना है आपको क्या, कंट्रोल के साथ बैक स्पेस। एक ही बार में देखिए पूरा वर्ड हट गया। अगर यही आप सिर्फ बैक स्पेस से हटाते तो एक एक करके हटता, एक एक वर्ड हटता, जितना आप दबाते उतना ही यहाँ पर डिलीट होता। लेकिन कंट्रोल के साथ बैक स्पेस दबाने से ये पूरा वर्ड एक ही बार में डिलीट कर देगा। उसके बाद आता है डिलीट की, delete one by one text. Delete की से क्या होता है, एक एक करके हम किसी भी टेक्स्ट को डिलीट करते हैं और उसके लिए हमें जो है टेक्स्ट के शुरू में क्लिक करके रखना होता है, यानी कि यहाँ पे तभी जाके डिलीट बटन दबा के आप जो है एक एक करके यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे पूरा ये वर्ड अगर डिलीट करना हो तो इसका भी शॉर्टकट की है। यहाँ पे शुरू में आपको माउस क्लिक करके रखना है और एक एक करके डिलीट नहीं करना है। इसके लिए कंट्रोल के साथ डिलीट बटन प्रेस करना है, कंट्रोल के साथ डिलीट, तो ये पूरा वर्ड यहाँ पे डिलीट हो गया। तो इस तरह से आप जो है इन कीबोर्ड शॉर्टकट को आसानी से MS Word के अंदर यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, आगे और भी कीबोर्ड शॉर्टकट के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको सिखाऊंगा। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की और भी वीडियो देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने subjectgo चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा के subjectgo चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साइड में दिए बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहिए subjectgo और सीखते रहिए।